हाय फ्रेंड्स, आज एक और टेक्निक ही समझ लीजिए या एक और तरीका जो हम जानते हैं कि हमारे, हम मानते भी हैं कि हमारे हाथों की लकीरों में हमारी किस्मत लिखी है एंड ये सब चीज़ें। वेरन आज Law of attraction में ये चीज़ हम सब मान भी चुके हैं एंड हंड्रेड परसेंट साबित हो चुका है कि जो हम सोचते हैं वही रियलिटी बनती है, वही हमारी डेस्टिनी होती है। ठीक है, अब हम अपने हाथों को यूज़ करके, आई मीन टू से अपने हथेलियों की मदद से अपने अपने रिश्तों के लिए मैनिफेस्ट करेंगे। ओके, एंड सिर्फ रिलेशनशिप ही नहीं, इसके अलावा भी जो भी विशेज़ हैं वो आप अपने हाथों में लिख के मैनिफेस्ट कर सकते हैं। And this is quite effective. ये कंटिन्यूएशन में करना है आप लोगों को। आप ऑलमोस्ट थर्टी थ्री डेज़ करेंगे इसको, ट्वेंटी वन डेज़ होता ही है, बट थर्टी थ्री डेज़ कीजिए एंड थर्टी थ्री डेज़ कंटिन्यूस करने के बाद आप इसका इफ़ेक्ट खुद देख लेंगे। क्या करना है इसमें, अपनी हाथों में, लेफ़्ट हैंड में ऑब्वियसली, क्योंकि हम लोग सब राइट हैंड से लिखते हैं तो इसलिए, ठीक है। एंड जो लेफ़्ट हैंडेड है, जो लेफ़्ट हैंड से लिखते हैं वो फिर भी अपने लेफ़्ट हैंड पे ही लिखने की कोशिश करें राइट हैंड से। इफ़ नॉट पॉसिबल तो अपने राइट हैंड पे लिख सकते हैं, नहीं तो सबको लेफ़्ट हैंड पे लिखना है। ओके, अब लेफ़्ट हैंड पे कहाँ पे क्या लिखना है regarding your relationship is something I am going to tell you. ये जो यहाँ पे सेमी सर्कल बनता है एक, ये जो छोटी वाली फिंगर होती है, सी दिस स्मॉल फिंगर, इसके बाद अगेन यहाँ पे ये रिंग फिंगर है, फिर ये मिडिल फिंगर आती है। ये तीन फिंगर्स के बीच में यहाँ पे जो सबसे पहले रेखा बनती है सेमी सर्कल, चांद की तरह, आधे चांद की तरह जो रेखा बनती है, इस रेखा के ऊपर यहाँ पे जो खाली स्पेस है, यहाँ पे आप अपने डिज़ायर्ड या स्पेसिफिक पर्सन का नाम लिखेंगे। ठीक है, अब ये किन के लिए है, जो लोग रिलेशनशिप में हैं एंड जिनको ये फील होता है, मे बी वो हस्बैंड वाइफ हो सकते हैं, पार्टनर्स हो सकते हैं, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड हो सकते हैं, जिनको ये फील होना शुरू हो जाता है कि हम रिलेशनशिप में तो हैं बट हमारा partner हमारी बात नहीं मानता, हमारा कहना नहीं सुनता, एक तरह से लगता है कि हमारे कंट्रोल में नहीं है। वेर इन कंट्रोल करना अच्छी बात नहीं होती है, सबकी अपनी अपनी सोच है, लेकिन फिर भी कई दफ़ा हमसे कनेक्टेड नहीं है, उस कनेक्शन के लिए control is all about connection, right? कि हमें ये लगे कि सामने वाला हमसे फेथफुल है, ट्रस्टवर्दी है, सच बोलते हैं। ओके, यही तो कंट्रोल है, और क्या कंट्रोल है? सिर्फ अगर सामने वाला हमसे फेथफुल है, वफादार है, सच्चा है, अच्छा है, बस बहुत है, और वही चीज़ हमें चाहिए होती है। एंड इसी चीज़ को यहाँ पे बहुत इफ़ेक्टिव है, दिस इज़ क्वाइट इफ़ेक्टिव. वैसे भी हम जानते हैं, मैंने एक वीडियो भी बनाया है कि यूनिवर्स हमारे हाथों में है, क्योंकि ये हमारे हिंदू धर्म में भी है, ग्रंथों में भी है कि सुबह उठ के जब हम अपनी हथेली देखते हैं, या हर रिलीजन में भी है ये चीज़ कि सुबह उठ के जब हम अपनी हथेलियाँ देखते हैं, दोनों हाथों को देखते हैं, तो उसमें सारे देवी देवताओं का निवास होता है। ओके, और उनको देख करके आप जब प्रे करते हो तो बहुत सी चीज़ें ब्लेस्ड होती हैं। आप इन्हीं हाथों से ब्लेसिंग्स देते हैं। हम किसी को भी सर पे हाथ रख के जब ब्लेस करते हैं, क्यों करते हैं? और किसी बॉडी पार्ट को यूज़ क्यों नहीं करते ब्लेसिंग के लिए? नहीं, हम इसको यूज़ करते हैं। एक ब्लेसिंग हम अपने मुंह से देते हैं कुछ अच्छे शब्द बोल के। क्यों? क्योंकि हमारे ज़बान पे सरस्वती का वास होता है और जब हम कोई ब्लेसिंग किसी को दे रहे हैं तो वो सच हो जाती है। ठीक है, ब्लेसिंग्स ऑलवेज वर्क करती हैं और हम हाथ रख के देते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे हथेलियों में, हमारे हाथों में वो जादू है, वो करिश्मा है कि हम अपनी मेहनत से इन हाथों की बदौलत कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी बना सकते हैं, किसी चीज़ का निर्माण कर सकते हैं, किसी चीज़ का नुकसान भी कर सकते हैं। इन्हीं हथेलियों को यूज़ करके हम अपनी विशेज़ लिखेंगे। ठीक है, अभी सबसे पहले रिलेशनशिप वाले जो हैं वो यहाँ पे जो जगह मैंने बताई है, यहाँ पे आप अपने partner का नाम लिखेंगे। अगर जो लोग सिर्फ अभी एक अच्छे रिलेशनशिप को मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो वो सिर्फ इतना लिख सकते हैं, अपना नाम, बीच में एक लव्स और फिर अपने partner का नाम, या पहले अपने partner का नाम, बीच में लव्स एंड फिर अपना नाम। ओके, जो लोग शादी मैनिफेस्ट कर रहे हैं, किसी स्पेसिफिक पर्सन से कोई रिश्ता आ गया है, उन शादी मैनिफेस्ट कर रहे हैं, तो आप उनका नाम लिखेंगे, वेड्स लिखेंगे एंड अपना नाम लिखेंगे। ठीक है, both the name should be there. Okay, so इस तरह से दोनों नाम लिखेंगे। सपोज अगर मैं कोई नाम उठा लूँ, क्या उठाऊँ मैं, राहुल वेड्स, कोई सा भी नाम, Reena. Okay, so Rahul weds Reena या राहुल लव्स रीना, इस तरह से करके आप लिखेंगे यहाँ पे। ओके, ये तो था जो अपने अपने रिलेशनशिप्स के लिए हैं। जो लोग अभी कोई आ, नहीं है, स्पेसिफिक पर्सन नहीं है, कोई रिश्ता नहीं है एंड सिर्फ शादी मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ओके, वो सीधा यहाँ पे इतना लिख सकते हैं कि अपनी जो विश है उसे आप लिख सकते हैं सिंपल से, मेरी शादी होने वाली है। अच्छा, आप ये लिखेंगे किससे? सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है। क्यों? क्योंकि घर में पेरेंट्स हैं, बहुत सारी बाउंडेशंस हैं, मे बी अगर आप पेन से लिखते हो और किसी ने देख लिया तो फिर वो प्रॉब्लम आपके लिए हो सकती है कई दफ़ा। जिनको कोई इशू नहीं है प्लीज़ ब्लू या रेड पेन का इस्तेमाल करें और यहाँ पे रात को सोने से पहले लिख करके अपनी मुट्ठी को बंद करेंगे, बंद करके thank you thank you thank you बोलेंगे एंड सोएंगे। ठीक है, सो ये हो गया आपका एक एक्टिविटी सोने से पहले का, ये उनके लिए है।
जिनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो शायद हॉस्टल में या कहीं पे रहते हैं अलग पेरेंट्स से और उनको कोई दिक्कत नहीं है लिखने में, या घर में भी कोई दिक्कत नहीं है, तो वो इस तरह से लिखेंगे पेन से। अब जिनको प्रॉब्लम है, जिनको है कि नहीं हम पेन से नहीं लिख सकते हैं, so what you can do is आप अपने ही फिंगर से ऐसे करके एक इमेज बना करके यहाँ पे लिखेंगे। Don't use any colour, any ink, anything, okay. आप उससे अपने ही उससे हाथ से इस तरह से लिखोगे, राइट right? इस तरह से लिख के फिंगर को बंद करोगे। अगर हो सके तो प्लीज़ पेन का यूज़ कीजिए, मे बी आप बहुत छोटा छोटा सा लिख सकते हैं, ठीक है। और उसको लिख करके अपनी मुट्ठी को बंद करना है, बंद करके thank you thank you thank you बोल करके एंड सो जाना है। अब ये नहीं है कि सारी रात ही मुट्ठी बंद रहेगी, ठीक है। जब आप सो गए इसको ईजी रहने दीजिए, खुलता है खुल जाने दीजिए। लेकिन मेन है यहाँ पे लिखने के बाद जब आप ये बंद करते हैं तो it is said and it is very effective that आप कंट्रोल करते हैं, ओके, आप कंट्रोल करते हैं। This is very effective, ये कीजिए आप लोग, ठीक है। मोस्ट प्रॉब्ली जो हस्बैंड एंड वाइफ के रिलेशनशिप्स हैं उसमें जब दिक्कतें आ रही हैं तो वो लोग ये कर सकते हैं, okay. So this is how it works. और जब आपने इसको लिख लिया यहाँ पे तो आप सिर्फ इतना विजुलाइज कर सकते हैं कि yes now my relationship is full of faith, पूरी तरह से मेरा partner मुझसे वफादार है, सच्चा है, there is love, respect, everything in my life, and then say thank you thank you thank you universe, and इसको बंद करके आप रात में सोएंगे। ये एक्टिविटी सिर्फ और सिर्फ रात में होगी, सोने से पहले, ठीक है। सो ये बहुत सिंपल सा है। अच्छा, ये तो था उनके लिए जो अपने अपने स्पेसिफिक partner के बारे में जानते हैं, लिखना चाहते हैं, वो लिखेंगे। अच्छा, जो लोग बाकी के जिनकी विशेज़ हैं पढ़ाई से रिलेटेड या फिर अपने हेल्थ से रिलेटेड या फिर किसी जॉब से रिलेटेड, वो कैसे लिखेंगे? उनके लिए भी सेम चीज़ है, because we want to control ये वाला जो एरिया है, and when you close your, ये मुट्ठी आप बंद करते हैं, this means आप कंट्रोल कर रहे हैं अपनी चीज़ को, अपनी विश को कंट्रोल में कर रहे हो। नाउ आपकी विश अब आपकी है, ठीक है। सो अभी आप क्या करोगे, अभी आप अपना जो भी जॉब है, जॉब लिखेंगे यहाँ पे। जॉब लिखने के बाद फिर वहाँ पे या फिर आप ये लिखो ड्रीम जॉब मिल गई है, ठीक है, I have got my dream job, छोटा छोटा करके, और वो उसको लिखने में कोई दिक्कत नहीं है, आराम से आप ब्लू पेन से लिखिए I have got my dream job, ठीक है। या फिर हेल्थ है तो I am very healthy, ठीक है। सब कुछ प्रेजेंट टेंस में यहाँ पे लिखना है, लिख करके, या फिर अगर आप एग्ज़ाम्स मैनिफेस्ट कर रहे हैं, एग्ज़ाम के रिजल्ट मैनिफेस्ट कर रहे हैं, तो उसको आप लिख सकते हैं कि I have excelled in my exams, या फिर I have got जो भी एक्सेलेंट रिजल्ट इस तरह से करके अपना लिखेंगे यहाँ पे विश को, और फिर इस फिंगर को मुट्ठी को बंद करके and thank you thank you thank you universe बोल के रात में सोएंगे। सो, क्यों ये करना है रात में सोते टाइम पे ही? क्योंकि जैसे ही हम सोने लगते हैं, हल्की हल्की नींद आती है, उसी टाइम सबकॉन्शियस माइंड बहुत एक्टिव होता है। उस टाइम जो भी थॉट्स आप सबकॉन्शियस माइंड में डालेंगे वो बहुत आसानी से सबकॉन्शियस माइंड एक्सेप्ट करेगा, सेटल होगा एंड फिर मैनिफेस्ट होगा। So this is very very magical and effective. करके देखिए, आपको खुद रिजल्ट पता चलेगा। अपने अपने हथेलियों को, उनकी पावर्स को यूज़ कीजिए। अभी तक ये सुना था लकीरें बनी हुई हैं, जो किस्मत में लिखा है वो लिखा हुआ है, ऐसा कुछ नहीं है। अपनी अपनी किस्मत खुद लिखना शुरू कीजिए, खुद अपनी अपनी विशेज़ अपने हाथों पे लिखिए। स्पेस कहाँ पे लिखना है I have told you, कैसे लिखना है बता दिया। मुट्ठी बंद करनी है, बोलना है और फिर मैनिफेस्ट कीजिए। So that's all guys for today. Thank you so much. God bless you all. Stay positive, stay safe.